हेलो स्टूडेंट्स आज अब हम पढ़ेंगे क्लास नाइन्थ एक्सरसाइज 3.3 3.1 और 2 हम कर चुके हैं 3.3 पढ़ेंगे आज लुग क्या पूछ रखण है in which quadrant ? और on which axis ? यह आपको points दिए हुए है और यह बताए ना आपको किस quadrant में लाए गरते हैं और किसे एक्सस पे लाए गरते हैं verify your answer locating them on the Cartesian plane और इनको verify करके दिखाएना है किस पे Cartesian plane पे पहले हम नहीं क्या draw किया, Cartesian, Plain draw किया, यह हमार पास x-axis है इदर, इदर हमार पास x dash आ जाएगा, x dash मिन से x की value इदर negative आएगी, यह हमार पास y है और यह इदर क्या आजएगा, y dash आजएगा, बीच में जो हमार पास point होता है, उसको हम क्या बोलते है origin, आपने introduction में पढ़ा था हम, अब हमार पास points note करने के पाद, first point क्या है minus 2, 4, it means x की value क्या हैगी, minus 2, y की value 4, x की value minus 2 किदर है, यह हमार पास x की value minus 2 है, तो यहां आ गया और y की value 4, y की value 4 यहां है, तो दोन्नों कम मिलाएंगे इसको इदर से लेके चलेंगे और इसको इदर से लेके चलेंगे यहां पर आके हमारे point मिलते हैं तो उसको क्या बोलेंगे, इस point को minus 2, 4, और यह किस quadrant में है second quadrant में, तो क्या बोलेंगे minus 2, 4 किस quadrant में लाई करता है second quadrant, next point है x की value 3, y की value minus 1, x की value positive है, तो positive हमार पास ही धराएगी x की value, यह क्या है आपके पास x की value 3, y की value negative है, तो y positive उपर है लेकिन y negative नीचे है, तो हमार पास नीचे की side आजाएगे, minus 1 इसको इदर से लेके है, इसको इदर से लेके है, इस point में मिलेंगे, तो इसको हम क्या बोल देंगे, point 3 minus 1, यह कौन सा quadrant है, fourth quadrant, तो यह मारा किस में लाई गरता है, fourth quadrant में, next है हमार पास x की value, minus 1 y की value, 0, x की value, minus 1, it means यह आएगे आपके पास, minus 1, y की value 0 है, y की value 0 कहां पे, यहां पे है, तो इन दोनों को मिलाएंगे तो यह point आ गया, इसकों क्या बोल देंगे, कौन सा axis है, x axis, यह हमार पास किस axis पे है, x, axis next है, 1, 2 x की value 1 आएगी, y की value 2, x की value 1 हमारे पास, x की value 1 है इधर से चलेंगे, y की value 2, इधर से आएगे, यह हमारे पास point आ गया, किस quadrant में लाई करता है, first quadrant में इसकों क्या लिखेंगे, first quadrant next है, हमारे पास, minus 3 minus 5, x हमारे पास negative कि इधर है, यह हमारे पास x negative आ गया, minus 3 y negative का है, यह आ गया minus 5, इधर से भी हम चलेंगे, यहां, और इधर से भी हम आएगे, तो यह point हमारा जहां पे दोनों मिलते हैं, तो उस point कों क्या बोल देंगे, minus 3 और minus 5 किस quadrant मिला ही करता है third quadrant में, तो इसको उमने क्या बोल दिया, third quadrant next है, question number second plot the points xy given in this table on the plane आपको एक plane दिया हुए है और जो points दिये हुए हैं उसको draw करके दिखाने, choosing stable units of distance on the axis, और जो distance है आपको stable लेनी है, जो भी आपको stable units लेनी है, उसके according लेनी है, मेंसे, आप 1 1 के difference मिले रहे हो, या आप 2 2 के difference मिले रहे हो, आपकी मर्जी है ठीक है, लेकिन अगर यहां 1 के difference में, यहां भी 1 difference होगा यहां भी और यहां भी, हर एक जिखा difference सेम लेनी है, आपको partition plane ड्रो करेंगे, हम उसके बाद x की value क्या है, minus 2 y की value 8, x की value minus 2, x negative किदर है, इदर हमारे पास x negative है, यह आगे minus 2 y की value 8 का है, यह हमारे पास y की value 8 आगे, तो दोनों को जो हम draw करेंगे, इसको भी दोनों कर देंगे, इसको भी यहां से लिकर जाएंगे, जहां पे यह मिल जाएंगी, दोनों point, उसको हम क्या बूलनेंगे, minus 2, 8 next point है, x की value minus 1, y की value 7, x की value minus 1, ये x की value minus 1 है, y की value 7, ये आपके पास y की value 7 है, तो इसको यहां से draw करेंगे, इसको यहां से draw करेंगे यह point आपके पास क्या आजाएगा, minus 1 और 7, next है x की value 0, y की value minus 1.25, x की value 0, it means, यह हो गई x की value 0, y की value negative, negative है तो निच्चे की side आएगी, 1 से बड़ी है, means 1.25, तो 1 के बाद ले लेंगे थोड़ी से, हम यह 1 है, आपके पास इससे थोड़ा सनीचे ले लेंगें, यह हमार पास क्या आजएगा, जहाँ x की value 0, y की value minus 1.25, next है x की value 1, and y की value 3, x की value 1 आपके पास कहा आती है, यह आपके पास x की value 1, y की value 3, positive है तो उपर की side आएगी, यह हमार पास क्या आजएगी, x की value 1, y की value 3, next है x की value 3, y की value minus 1, x3 हमार पास यह है, y की value minus 1, इधर minus 1 है, तो इधर से लेक आएगे, ऐसे रो कर देंगे, पास आपके पास क्या आजएगा, 3 minus 1, यह दो कोशन थे आपके, exercise 3.3 के अंदर, and chapter भी complete हो गया, okay, thank you. पास आफके हैं आपके आपके,